पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमीन। आप सबों को जय यीशु। हम लोग विवाह संस्कार के विषय में मनन चिंतन करते हुए आ रहे हैं। विवाह एक संस्कार है। क्यों विवाह को संस्कार कहते हैं, इस विषय में आज हम लोग मनन चिंतन करेंगे। विवाह को क्यों संस्कार कहते हैं? कुछ ऐसे कलीसियाएं हैं केवल बपतिस्मा को संस्कार मानते हैं और कुछ कलीसिया ऐसे हैं बपतिस्मा एवं विवाह को भी संस्कार मानते हैं। लेकिन कैथोलिक कलीसिया में सात संस्कार हैं। प्रभु ईसा मसीह संसार में रहते वक्त जो कार्य किया है और प्रभु ईसा मसीह के क्रूस बलिदान के द्वारा जो कृपाओं को, आशीषों को, मानव जाति को जो दिया है, आज कलीसिया में इन सात संस्कारों के द्वारा लोगों को ये कृपाएं मिलता है। तो विवाह संस्कार में ईसा मसीह का क्रूस बलिदान का वो कृपा कैसे प्राप्त होता है? क्या विवाह संस्कार को ईसा मसीह ने स्थापित किया? आदि आदि बातों पर हम लोग आज मनन चिंतन करेंगे। कैथोलिक कलीसिया का धर्म शिक्षा ग्रंथ 1601 से लेकर के 1666 तक, 1601 से लेकर 1666 तक विवाह संस्कार के विषय में वर्णन किया हुआ है। उसको पढ़ने से बहुत कुछ वैवाहिक जीवन के विषय में, विवाह संस्कार के विषय में हम लोग पढ़ सकते हैं। तो विवाह एक संस्कार क्यों है? यदि हम पवित्र बाइबल को देखें, बाइबल के शुरुआत में एक विवाह हुआ, जी हां, आदम एवं हेवा का। और बाइबल अंत होता है, खत्म होता है एक विवाहोत्सव के साथ। वो है मेमने का विवाहोत्सव। कलीसिया के साथ वो उनका विवाह के विषय में वर्णन करते हुए प्रकाशना ग्रंथ अध्याय 19 में वो बाइबल इस प्रकार खत्म होता है। हम ये बोल सकता है, इसका मतलब बाइबल एक विवाह से शुरू होकर विवाह में खत्म होता है। तो विवाह बहुत ही जरूरी और महत्वपूर्ण एक संस्कार है।
ईसा मसीह एक परिवार में जन्म लिया। वैवाहिक जीवन बिताने वाले मरियम एवं जोसेफ के परिवार में वह जन्म लिया। इस प्रकार ईसा मसीह ने उस पारिवारिक वैवाहिक संबंध को भी आदर सम्मान दिया है। और ईसा मसीह ने मत्ती के सुसमाचार अध्याय 19 वाक्य 5 और 6 बताते हुए, जैसे आदम और हेवा का विवाह के समय पर आदम ने कहा, ये मेरा हड्डियों का हड्डी है और मेरा मांस का मांस। कल हम लोगों ने मनन चिंतन किया था। अर्थात आदम ने हेवा में अपने को परखा था, अपने को देखा था। तो इस प्रकार वो अपने को, हेवा को वो अपने जीवन में स्वीकार किया। तब ईश्वर ने कहा, अब से ये दो नहीं एक बनेगा। ईश्वर का अनुग्रह आशीष उन पर आया। यही वचन बोल करके ईसा मसीह कहते हैं, जिसे ईश्वर ने जोड़ा है उसे मनुष्य अलग ना करे। ये कहकर इस विवाह संस्कार को प्रभु ईसा मसीह ने ठहराया। ईसा मसीह जो तलाक, एक पत्नी को छोड़कर दूसरे से विवाह करना, पति पत्नी के बीच का ये रिश्ता तोड़ना, इसके खिलाफ आ, सिखाया है। विवाह तोड़ने के लिए नहीं, जुड़े रहने के लिए, जीवन के अंत तक जुड़े रहने के लिए। क्योंकि ईसा मसीह के क्रूस बलिदान के योग्यता यदि इस विवाह में रहता है वो टूटेंगे नहीं। ईसा मसीह कलवारी बलि के द्वारा यहूदी गैर यहूदियों के बीच का नफरत के दीवार को तोड़ा, सबों को मेल कराने के लिए, मनुष्य को ईश्वर से मेल कराने के लिए, मनुष्य मनुष्य के बीच में मेल करवाने के लिए उनका क्रूस बलिदान हुआ। तो क्रूस बलिदान का वो कृपा वैवाहिक जीवन में बहता है। जब एक स्त्री और पुरुष के बीच में जब विवाह संपन्न होता है, वो ईश्वर में संपन्न होता है, ईश्वर की इच्छा के अनुसार संपन्न होता है, तब उनके विवाहित जीवन में, उस संबंध में ईश्वर का वो कृपा बहने लगता है। पति में कमजोरियां हैं, पत्नी में कमजोरियां हैं और उनके जीवन में पाप है। ये सबका अंध, वो जो कमजोरियों को दूर करने वाला, पाप को अंध करने वाला मसीह का वो कलवारी बलिदान इनके उस वैवाहिक जीवन को पवित्र करता है, शुद्ध करता है।
ईसा मसीह उन कृपाओं के द्वारा इनके वैवाहिक जीवन को बनाए रखवाता है। इसका मतलब हो गया पति और पत्नी को, स्त्री और पुरुष को अपने जीवन को ईसा मसीह के उस कलवारी बलिदान में अर्पित करना है। उस कलवारी बलिदान से बहने वाले उन कृपाओं को पाने के लिए दंपतियों को अपना जीवन उस कलवारी बलिदान में, उस क्रूस पर अर्पित करना है। इसका मतलब यूक्रिस्तीय बलिदान के बीच में इसलिए विवाह को देने का लक्ष्य, क्योंकि उस बलिदान की योग्यता इनके वैवाहिक जीवन में उनके अंदर जो व्यक्तिगत जो कमियां हैं, पाप है, इसको भी खत्म कर इन्हें एक बनाएगा। तो ईसा मसीह के द्वारा वैवाहिक जीवन को फलदायक बनाता है। एक दूसरे से जुड़े रहने की कृपाएं उसी के अंदर आते हैं। और हम लोग ये देख सकता है वैवाहिक जीवन में जब तक दंपति अपने जीवन को उस बलि में समर्पित नहीं करेंगे, उसमें उन कृपाएं उतना नहीं अनुभव कर पाएगा। सबको अपना जीवन कलवारी बलि के साथ अर्पित करना, ईसा मसीह के क्रूस पर अपने जीवन को अर्पित करना, अपने कमियों को, अपने पास जितने कृपा आशीष हैं जो प्राप्त किया है उनके लिए धन्यवाद देते हुए भी अपने जीवन को उस क्रूस पर अर्पित करना जरूरी है। जब दंपति अपने जीवन को मसीह के साथ अपने को अर्पित कर इस विवाहित जीवन में प्रवेश करता है, उस क्रूस से बहने वाले कृपा इनके जीवन को फलपुष्ट बनाता है। इसका मतलब है विवाह जीवन एक बलिवेदी है। कई लोग स्वप्न देखते हैं वैवाहिक जीवन आनंद खुशी, इसमें कोई दुख नहीं, कष्ट नहीं, ये सब सोचते हैं, ये सब स्वप्न है। फिल्मों में देखने वाली कुछ बातें हैं या किताबों में पढ़ने वाली कुछ बातें हैं। सचमुच में विवाह एक बलिवेदी है। Altar, it's an altar. Altar में क्या करता है? हम लोग बलि अर्पित करता है। इसका मतलब है स्त्री और पुरुष को अपने को अर्पित करने की जरूरत है। कहा जाता है जब पवित्र मिस्सा बलिदान हम लोग अर्पित करते हैं, जब पुरोहित रोटी लेकर के ईसा मसीह ने जो वचन को कहा उसको कहते हैं, यह मेरा शरीर है या यह मेरा रक्त है, ये तुम्हारे लिए है। ये अर्पित करने वाला वो जो वचनों को जो बोलता है, वो पुरोहित स्वयं अपने को भी इसी प्रकार अर्पित करते हैं, अर्पित करते हुए कहते हैं, और उसमें भाग लेने वाले अर्थात उनके साथ मिलकर बलि अर्पित करने वाले हम लोगों को भी वही वचन बोलना है, यह मेरा शरीर है, यह तुम्हारे लिए। अर्थात जब हम स्वयं अपने को अन्य लोगों के लिए, विशेषकर अपने जीवन साथी के लिए, अपने परिवार के लिए जब अर्पित करता है, यह मेरा शरीर तेरे लिए अर्पित है, उस बलि में जब हम इस प्रकार अपने को अर्पित करता है और उसके अनुसार जीवन जीते हैं, तब उस मिस्सा बलिदान और कलवारी बलि की कृपा हमारे जीवन में आता है। वही कृपा हमारे जीवन को बनाए रखाता है और उस विवाह जीवन को फलदायक बनाता है। कैथोलिक कलीसिया का धर्म शिक्षा ग्रंथ के अंदर एक हजार छह सौ पंद्रह और एक हजार छह सौ तेरह, कई जगहों पर एक सौ सत्रह, ये सब पढ़ने लायक है। वहां पर सब हमें यही बता करके दिया है, हमें अपने जीवन को पूर्ण रूप से उस कलवारी बलि, पवित्र मिस्सा बलिदान हो या कलवारी बलिदान हो, उसमें अर्पित करना जरूरी है। इसका एक और अर्थ है, कई स्वप्न दे करके विवाह जीवन में प्रवेश करते हैं, हमें उन स्वप्नों को थोड़ा अर्पित करने की जरूरत है। हमारी इच्छाओं को अर्पित करना, मेरी इच्छा के लिए नहीं, अपने जीवन साथी की इच्छा के लिए मैं जीऊंगा, जीऊंगी, अपने परिवार के कल्याण के लिए, अच्छाई के लिए मैं जीऊंगा, जीऊंगी। इसलिए मैं अपने खुशी को, अपनी जरूरतों को प्रभु के उस क्रूस पर अर्पित करता हूं, एक समर्पण, इसलिए उसको बलिवेदी कहते हैं। जब हम आप, आ, इस प्रकार अर्पित करते हैं, वहां पर एक परिवार खड़े होता है।
उस परिवार खिल करके आने के लिए वहां पर अर्पित होना जरूरी है। ईसा मसीह ने कहा यूहन्ना के सुसमाचार अध्याय बारह वाक्य चौबीस के अंदर, जब तक गेहूं का दाना जमीन पर गिर करके सड़ेंगे नहीं, गलेंगे नहीं, वहां पर एक जीवन अंकुरित नहीं हो सकता। एक पौधा अंकुरित होने के लिए वहां पर एक समर्पण की जरूरत है। जब इस प्रकार दंपतियां दाम्पत्य जीवन में अपने को अर्पित करते हैं पारिवारिक जीवन के लिए, परिवार के लिए, एक दूसरे के लिए, वहां पर ईश्वरीय प्रेम अंकुरित होकर के आता है, उन्हें हमेशा के लिए एक बनाकर रखता है। तो ये कृपा इसके द्वारा मिलता है, वो कृपा ईसा मसीह के कलवारी बलिदान की कृपा है। इसलिए विवाह को संस्कार कहते हैं। इसलिए ईसा मसीह ने विवाह संस्कार को ठहराया है। कल हम लोगों ने मनन चिंतन किया था, इस विवाह संस्कार का तीन उद्देश्य है। कौन सा कौन सा उद्देश्य है? सबसे पहले दंपतियों की जो भलाई है, अच्छाई है, उनकी खुशी, पति पत्नी खुश रहे। उद्देश्य लक्ष्य का सबसे पहला यही है। कुरिन्थियों का आ, पहला पत्र उसके अध्याय सात, फर्स्ट कोरिन्थियंस चैप्टर सेवन, वहां पर संत पौलुस क्या कहते हैं, वाक्य पंद्रह के लास्ट वाला पॉइंट में वहां पर लिखा है, ईश्वर ने आपको शांति का जीवन बिताने के लिए बुलाया है। हमें लड़ाई झगड़ा दुख कष्ट के लिए नहीं, बल्कि शांति और आनंद और प्रेम का जीवन जीने के लिए ही इस विवाह जीवन में बुलाया है। तो विवाह जीवन का पहला उद्देश्य यही भलाई है, यही आनंद और खुशी है। उस आनंद में संतानों की सृष्टि करना दूसरा उद्देश्य है, और उन संतानों को ईश्वरीय कृपा में पालन पोषण अच्छी तरह करना यह तीसरा उद्देश्य है। कैथोलिक कलीसिया का धर्म शिक्षा ग्रंथ एक हजार छह सौ सत्रह में एवं कैनन लॉ है उसके लिए एक हजार पचपन कैनन लॉ, इसमें ये लिख कर दिया है विवाह का ये तीन उद्देश्य। जब पति पत्नी अपने जीवन को कलवारी बलि के साथ समर्पित करते हुए, इसको एक संस्कार के रूप में ग्रहण करते हुए जीवन जिएंगे, ये फलदायक तब बनता है। आइए हम अपनी आंखों को बंद करें, प्रभु को धन्यवाद दें अपने वैवाहिक जीवन के लिए, अपने जीवन साथी के लिए, अपने परिवार के लिए, अपने प्रियजनों के लिए धन्यवाद दीजिए। जो भी दरार विवाह जीवन में आया है, मनमुटाव आया है, प्रभु के उस बलि के साथ जोड़ दीजिए। जब दंपति एक साथ बैठ करके प्रार्थना करते हैं, मिस्सा बलिदान में भाग लेते हैं, अपने को समर्पित करते हैं, कलवारी बलिदान की कृपा वहां पर जो दरार हुआ है उसको दूर करता है। प्रभु की वो कृपा कलवारी क्रूस से हमारे वैवाहिक जीवन में आए हुए उसको और संपन्न कर दे, एक संतुष्ट जीवन मिले। अपने जीवन साथी को समर्पित करें, अपने परिवार को, अपने बच्चे, माता पिता, भाई बहन सबों को समर्पित करें। इस वैवाहिक जीवन में रहकर कलीसिया की सेवा करने की कृपा मांगे। परिवार की अच्छी सेवा, कलीसिया की सेवा समर्पित करें। मेरी इच्छा नहीं, प्रभु की इच्छा इस विवाह जीवन के द्वारा पूरी हो। मेरे खुशियों को, मेरे इच्छाओं को सब मुझे प्रभु के उस बलिदान में समर्पित करना है। वहां पर एक परिवार, एक कलीसिया, ईश्वरीय प्रेम जब जीवन लेकर के आएंगे, उगना शुरू होंगे। निर्णय कीजिए। पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमेन। आप सबों को जय यीशु।